तो हेलो दोस्तों, welcome back to my YouTube channel. आज मैं आपको क्लास टेन का 2024 बोर्ड एग्जाम में आने वाला महत्वपूर्ण बहुविकल्पीय प्रश्न बताने वाला हूं, जो कि आपके बोर्ड एग्जाम में अवश्य आएगा। आज आप लोगों का केवल आज हिस्ट्री का बहुविकल्पीय प्रश्न है और कल आपका किस चीज़ का आएगा, पूरे सामाजिक विज्ञान का बहुविकल्पीय प्रश्न आएगा। मैं आज हिस्ट्री का इसलिए बहुविकल्पीय प्रश्न बता रहा हूँ क्योंकि बहुत ही महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण है और बोर्ड एग्जाम में हमेशा रिकॉर्ड तोड़ता है, इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ। ठीक, सबसे पहले देखिए, हंड्रेड परसेंट आएगा आपके परीक्षा में, एक सौ एक परसेंट की मैं गारंटी दे रहा हूँ, हंड्रेड परसेंट, एक सौ एक परसेंट की गारंटी ले लीजिए आप। हमेशा इतने में से ही आता है बोर्ड एग्जाम में, क्योंकि बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन मैं रखा हूँ आपके सामने। सबसे पहले देखिए question number first. Question number first आप क्या कहता है, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका से भारत कब आए थे? तो महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका से भारत कब आए थे? 1916 में, 1915 में, 1920 में या 1914 में? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? आपका जो सही आंसर हो जाएगा 1915 ईस्वी में महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका से भारत आए थे, यानी कि option number B is correct answer. उसके बाद देखिए question number second. Question number second आपका क्या कहता है, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेकेंड। तो क्वेश्चन नंबर सेकेंड आपका कहता है, प्रथम विश्व युद्ध कब हुआ था? बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन, प्रथम विश्व युद्ध कब हुआ था? 1912 में, 1914 में, 1915 में या 1918 में? आपसे दो तीन तरीके से क्वेश्चन पूछ सकता है। देखिए, अगर आपसे पूछेगा कि प्रथम विश्व युद्ध कब हुआ था तो 1914 ईस्वी में। अगर आपसे पूछेगा कि प्रथम विश्व युद्ध की शुरुआत कब हुई थी तो 1914 ईस्वी में ही हुई थी। अगर आपसे अगर पूछ दिया कि प्रथम विश्व युद्ध की समाप्ति कब हुई थी तो 1918 ईस्वी में हुई थी। इसे आप लोग ध्यान में रखिएगा, ठीक। अगर आपसे पूछा कि प्रथम विश्व युद्ध कब हुआ था तो 1914 ईस्वी में प्रथम विश्व युद्ध हुआ था। उसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर थ्री, इससे आपका तीन क्वेश्चन एकदम क्लियर हो गया। उसके बाद क्वेश्चन नंबर थ्री अब क्या कहता है, बहुत ही महत्वपूर्ण है question number three. Question number three अब कहता है इटली का एकीकरण कब हुआ था? बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन, अच्छा लग रहा है इसका ऑप्शन है, इसे आप लोग कर लीजिए उन्नीस सौ इक्यासी कर लीजिए। इटली का एकीकरण कब हुआ था? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बहुत ही महत्वपूर्ण है क्वेश्चन नंबर थ्री। इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? उन्नीस सौ इकहत्तर, उन्नीस सौ इकसठ, अठारह सौ इकहत्तर या उन्नीस सौ इक्यासी। तो इसका सही आंसर अब क्या हो जाएगा? उन्नीस सौ इकहत्तर इज करेक्ट आंसर, यानी कि इटली का जो एकीकरण है उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी में हुआ था। उसके बाद देखिए question number four. Question number four आप क्या कहता है, जलियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ था? 1913, 1914, 1919 या 1922। इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? आपका सही आंसर हो जाएगा 1919, ठीक, आपका ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। उसके बाद देखिए question number five. Question number five अब क्या कहता है, बहुत ही महत्वपूर्ण है क्वेश्चन नंबर फाइव। चौरी चौरा कांड कब हुआ था? 1919, 1922, 1925 या 1930। इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? चौरी चौरा कांड आपका 1922 ईस्वी में हुआ। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए, क्वेश्चन नंबर सिक्स आपका क्या कहता है, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, महामंदी कब हुआ था? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। 1919 में, 1934 में, उन्नीस सौ उनतीस में या 1930 में। इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? आपका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा, यानी कि महामंदी कब हुआ था? उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में हुआ था। बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, हमेशा बोर्ड एग्जाम में आने का चांस रहता है इस क्वेश्चन को, इसलिए इसे आप मत भूलिएगा। सेवन नंबर क्वेश्चन देखिए, यूरोप में राष्ट्रवाद के उदय काल था 1914 से 1918, 1919 से उन्नीस सौ उनतालीस या 1940 से उन्नीस सौ उनचास या 1950 से उन्नीस सौ उनसठ। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? यूरोप में राष्ट्रवाद के उदय का काल क्या था? तो ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट हो जाएगा, यानी कि 1919 से उन्नीस सौ उनतालीस ईस्वी तक था, यानी कि ऑप्शन नंबर बी का आपका क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। उसके बाद देखिए question number eight, question number eight आपका क्या कहता है? बहुत ही महत्वपूर्ण है क्वेश्चन नंबर एट। कहता है कि प्रजा का चांसलर कौन था? आटोवान बिस्मार्क, नेपोलियन, मेजनी या काउंट काउर। इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? जो आपका क्वेश्चन नंबर एट का सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि आटोवान बिस्मार्क। जो आटोवान बिस्मार्क था वो प्रजा का क्या था? चांसलर था। उसके बाद देखिए question number nine, question number nine अब कहता है, बहुत ही महत्वपूर्ण है क्वेश्चन नंबर नाइन। निम्नलिखित में से किसने इटली के एकीकरण को संभव बनाया? मेजनी ने, गैरीबॉल्डी ने, काउर ने या उपयुक्त सभी? इसका सही आंसर हो जाएगा उपयुक्त सभी। उसके बाद देखिए question number ten, question number ten अब क्या कहता है, नेपोलियन का संबंध किस देश से था? जर्मनी, इटली, फ्रांस या इंग्लैंड। इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? जो नेपोलियन का संबंध था वो फ्रांस से था, इसे आप लोग याद रखेंगे। देखिए क्वेश्चन नंबर इलेवन बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कहिएगा क्वेश्चन नंबर इलेवन को। सबसे पहले देखिए ये आपसे दो तरीके से क्वेश्चन पूछेगा, मैं आपको बताता हूँ किस तरीके से क्वेश्चन पूछेगा। आपसे अगर पूछेगा साइमन कमीशन भारत कब आया था, उन्नीस सौ अट्ठाईस ईस्वी में साइमन कमीशन भारत आया था। लेकिन अगर आपसे पूछा कि साइमन कमीशन का गठन कब हुआ था तो उन्नीस सौ सत्ताईस ईस्वी में हुआ था। इसे आप लोग याद रखिएगा, बहुत बच्चे इस क्वेश्चन में कंफ्यूज रहते हैं कि साइमन कमीशन भारत कब आया था, तो उन्नीस सौ अट्ठाईस ईस्वी में आया था, और साइमन कमीशन का गठन कब हुआ था, तो उन्नीस सौ सत्ताईस ईस्वी में साइमन कमीशन का गठन हुआ था। इस क्वेश्चन को आप लोग एकदम माइंड में रखेंगे आप लोग। यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, नेपोलियन की पराजय कब हुई थी? Very very important question, very very triple star लगा लीजिए इस क्वेश्चन पे, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। देखिए मैं सबसे पहले यहाँ पर टिक भी लगा के रखा हूँ, नेपोलियन की पराजय कब हुई थी। बहुत से बच्चे इस ऑप्शन में क्या होते हैं, कंफ्यूज हुए होते हैं कि कब हुई थी, कब हुई थी, कब हुई थी, लेकिन आपको कंफ्यूज नहीं होना है, इस बात को ध्यान में रखिएगा। नेपोलियन की पराजय कब हुई थी? 1814, 1815, 1816 या 1817। इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? जो नेपोलियन की पराजय हुई थी 1815 ईस्वी में हुई थी। अगर आपसे पूछा गया कि नेपोलियन की पराजय कहाँ हुई थी तो वाटरलू के मैदान में हुई थी, इसे आप लोग भी ध्यान में रखेंगे, ठीक। उसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर तेरह, जर्मनी के एकीकरण में मुख्य भूमिका किसकी थी? Very very important question. Garibaldi, आटोवान बिस्मार्क, नेपोलियन या विलियम प्रथम। बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? आपका सही आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा, यानी कि आटोवान बिस्मार्क। यानी कि जर्मनी के एकीकरण में मुख्य भूमिका किसकी थी? तो आटोवान बिस्मार्क की थी। उसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर चौदह, क्वेश्चन नंबर चौदह आपका क्या कहता है? राष्ट्रवाद का आरंभ सर्वप्रथम किस देश से हुआ? बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, यानी कि किस किस देश से हुआ, यहाँ पर देश लगा दे। राष्ट्रवाद का आरंभ सर्वप्रथम किस, यहाँ पे देश लगा लीजिएगा, देश से हुआ, जर्मनी, इटली, फ्रांस या इंग्लैंड। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? आपका जो क्वेश्चन नंबर चौदह का ऑप्शन हो जाएगा option number C is correct answer, यानी कि फ्रांस से हुआ था। ठीक, उसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर पंद्रह, क्वेश्चन नंबर पंद्रह आपका क्या कहता है? बहुत ही महत्वपूर्ण है क्वेश्चन नंबर पंद्रह, औद्योगिक क्रांति किस देश से प्रारंभ हुई थी? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? अमेरिका से, रूस से, चीन से या इंग्लैंड से। इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा, यानी कि इंग्लैंड से प्रारंभ हुई थी। उसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर सोलह, क्वेश्चन नंबर सोलह अब क्या कहता है? ज्यूसेपे मैत्सिनी द्वारा स्थापित गुप्त संगठन था। तो क्या था? Young Italy, young France, young Prussia या यंग जर्मनी। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? आपका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर कौन सा सही हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा, यानी कि यंग इटली जो था वो ज्यूसेपे मैत्सिनी द्वारा स्थापित गुप्त संगठन था। उसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर सत्रह, क्वेश्चन नंबर सत्रह आपका क्या कहता है? सत्रह सौ नवासी में फ्रांस किस प्रकार का राज्य था? असीमित राज्य, सीमित राज्य, प्रजातंत्र राज्य या गणतंत्र। इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? इसको इसको आप लोग कमेंट बॉक्स में बताएंगे, क्योंकि बहुत ही महत्वपूर्ण है और बहुत ही ईजी क्वेश्चन है। इसे आप लोग बताएंगे। मैं आपको बता दूं, बहुत से टीचर और बहुत से स्टूडेंट इस क्वेश्चन में कंफ्यूज हुए होते हैं, मेरे को पता है। ठीक, इस क्वेश्चन को आप लोग कहीं से भी खोज करके इसका आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में अवश्य देंगे। उसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर एटीन, क्वेश्चन नंबर आपका एटीन क्या कहता है कि फ्रांस की क्रांति कब हुई थी? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। सत्रह सौ अट्ठासी में, सत्रह सौ नवासी में, या सत्रह सौ नब्बे या सत्रह सौ सतासी में। इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? आपका आपका फ्रांस की क्रांति कब हुई थी? इसका सही जो आंसर हो जाएगा, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन, इस क्वेश्चन को आप लोग हल्के मत लीजिएगा। जो इसका सही आंसर हो जाएगा option number B is correct answer, यानी कि सत्रह सौ नवासी ईस्वी में आपका सही हो जाएगा। ठीक, उसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर उन्नीस, क्वेश्चन नंबर उन्नीस क्या कहता है? यंग इटली सोसाइटी के संस्थापक कौन था? बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन, गैरीबॉल्डी, बिस्मार्क, काउर या मेजनी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। ठीक, उसके बाद देखिए question number twenty, question number twenty अब क्या कहता है? महात्मा गांधी साउथ अफ्रीका से साउथ अफ्रीका कब गए थे? तो महात्मा गांधी साउथ अफ्रीका कब गए थे? उन्नीस सौ तिरानवे, उन्नीस सौ अठारह सौ तिरानवे, अठारह सौ पचासी या अठारह सौ बानवे। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? महात्मा गांधी साउथ अफ्रीका कब गए थे? अठारह सौ तिरानवे ईस्वी को गए थे। इसे आप लोग ध्यान में रखिएगा क्योंकि बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और इस चैनल को अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा और इस चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करिए क्योंकि जो भी वीडियो बने उसका नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच जाए। Thank you.